Sunday को जब Elon Musk ने ये ट्वीट किया कि who let the Doge out, तो Dogecoin जो है वो तगड़ी तरीके से बाउंस किया है, जिसके बाद Dogecoin दुनिया का eighth most valuable cryptocurrency बन गया। वहीं पे आज ये न्यूज़ आई है कि Tesla ने यहाँ पे 1.5 बिलियन डॉलर्स वर्थ bitcoins परचेज किए हैं और जब ये न्यूज़ public domain में आई तो Bitcoin के प्राइसेस में भी यहाँ पे 16% की ग्रोथ देखने को मिली है, जिसके बाद एक Bitcoin 44,795 डॉलर्स पे ट्रेड कर रहा था। वहीं पे Tesla के शेयर्स में भी यहाँ पे 2% की ग्रोथ देखने को मिली है। सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन यानी कि एसईसी के एक फाइल में Tesla ने यह बताया कि उन्होंने 1.5 billion dollar worth of bitcoins जनवरी में खरीदे थे। वहीं पे Tesla ने यह भी अनाउंस कर दिया है कि वो लोग जो अपने इलेक्ट्रिक कार्स हैं जो उसको बेचेंगे उसके लिए cryptocurrency को as a mode of payment भी एक्सेप्ट करना स्टार्ट कर देंगे। मैं आपको बता दूं कि इस अनाउंसमेंट के बाद Tesla ऐसी पहली ऑटोमोबाइल कंपनी बन जाती है जो कि cryptocurrency को as a mode of payment accept करने जा रही है। वहीं पे कंपनी ने ये फर्दर रिवील किया कि उन्होंने अपनी जो पॉलिसीज हैं उसको जनवरी से चेंज कर दिया है, जिसके बाद वो लोग जो है यहाँ पे ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी और मॉडिफाई रिटर्न्स कैश पे दे पाएंगे। लास्ट ईयर 2020 से ही Elon Musk जो है यहाँ पे cryptocurrencies के इंपॉर्टेंस के बारे में बता रहे हैं, जहाँ पे उन्होंने बताया कि इस करंट डिजिटल एरा में cryptocurrencies की क्या इंपॉर्टेंस है। वहीं पे उन्होंने Bitcoin को cryptocurrencies का फ्यूचर बताया। इसके साथ ही उन्होंने Dogecoin से रिलेटेड एक मीम भी ट्वीट किया था, जिसके बाद Dogecoin जो है उसमें भी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देखने को मिली है। और मैं आपको बता दूं कि Dogecoin की जो वैल्यू है वो भी यहाँ पे बढ़ गई है, जहाँ पे पहले वो हाफ ए सेंट से लेके आज के टाइम पे एक Dogecoin की कीमत 8 सेंट्स तक पहुंच गई है। वहीं पे Dogecoin का जो मार्केट कैप है वो 10 बिलियन डॉलर्स का भी बताया गया है। cryptocurrencies में Tesla के इन्वेस्टमेंट से जो न्यू फाइनेंशियल ऑल्टरनेटिव्स है उसमें एक वाइड एक्सेप्टेंस भी शो करता है Tesla का। इसके साथ ही आज के टाइम पे Tesla जो है वो लार्जेस्ट कंपनी भी बन जाती है जिन्होंने cryptocurrencies में इतना बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट किया। मैं आपको बता दूं कि सिर्फ Tesla ही नहीं, स्क्वायर जो कि एक पेमेंट प्रोसेसिंग प्लेटफॉर्म है उन्होंने भी रिसेंटली cryptocurrencies में यहाँ पे इन्वेस्ट किया है। इसके साथ ही पेपैल ने भी रिसेंटली अपने कस्टमर्स को यहाँ पे अलाउ कर दिया है कि वो लोग बाई सेल या फिर एक्सचेंज कर सकते हैं जो भी cryptocurrencies है उनको अपने प्लेटफॉर्म पे। वहीं पे उनके फोर्थ क्वार्टर अर्निंग रिपोर्ट में Tesla ने ये बताया है कि उनके पास अभी 19.4 बिलियन डॉलर्स इन कैश मौजूद है। इसके साथ ही Tesla ने अपने फाइलिंग में आगे ये भी कहा है कि ये जो उनके पास कैश मौजूद है उसका कुछ पोर्शन वो लोग जो है आने वाले टाइम में कुछ ऑल्टरनेटिव रिजर्व एसेट्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपका डिजिटल एसेट हो गया या फिर गोल्ड बुलियन हो गया, गोल्ड एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स हो गए और बाकी के कुछ ऐसे ही सिमिलर एसेट्स।
एनालिस्ट का यहाँ पे ये मानना है कि cryptocurrency में जो Tesla ने इन्वेस्ट किया है वो एक गेम चेंजर होने वाला है, जहाँ पे इस डिसीजन के बाद ट्रांजैक्शन पर्पसेस के लिए cryptocurrency को ग्लोबली ऑन बोर्ड लाने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। वहीं पे कुछ एनालिस्ट का ये मानना है कि Tesla जो है वो हमेशा पब्लिसिटी में रहने के लिए कुछ ना कुछ करना चाहती है, तो ये जो है एक ऐसा मूव हो सकता है जो पब्लिसिटी के लिए किया गया। इसके साथ ही कुछ का ये भी मानना है कि ये जो है एक इंटेलिजेंट मूव है जहां पे Tesla ने इस कदम को उठाया है। वहीं पे कुछ लोगों का ये भी मानना है कि Tesla के शेयर वैल्यू को इंक्रीज करने में ये जो है एक मास्टर स्ट्रोक है। वहीं पे कुछ एनालिस्ट का ये भी मानना है कि Tesla ने सिर्फ पब्लिसिटी के लिए 1.5 बिलियन डॉलर्स खर्च कर दिए हो, ये मानना थोड़ा जो है मुश्किल हो जाता है। वहीं पे कुछ एनालिस्ट का ये भी कहना है कि ये जो है एक मार्केट मैनिपुलेशन है, जहां पे Elon Musk ने 29 जनवरी को अपने ट्विटर बायो में Bitcoin लिख दिया था। मैं आपको बता दूं कि Tesla भी cryptocurrencies को लेके जो रिस्क है उसको समझती है। वहीं पे कुछ एनालिस्ट का ये भी मानना है कि आने वाले टाइम में Bitcoin जो है गोल्ड को एज अ इन्वेस्टमेंट ऑप्शन के तौर पे रिप्लेस भी कर सकती है। मैं आपको बता दूं कि एसईसी के फाइलिंग में Tesla ने यह भी मेंशन किया है कि भाई कोई भी सेंट्रल बॉडी या फिर गवर्नमेंट जो है यहाँ पे cryptocurrencies को कंट्रोल नहीं करती, जिसके बाद जो है इन इंटेंजिबल एसेट्स के लिए कुछ रिस्क तो ज़रूर एसोसिएटेड है। जहाँ पे Tesla ने ये बताया कि भाई चाहे वो साइबर अटैक्स हो जाए या फिर कंप्यूटर माल फंक्शन हो जाए या फिर कोई पासवर्ड भूल जाए, तो यहाँ पे जो है ऐसे जो प्रीशियस एसेट्स है उनको यहाँ पे लूज किया जा सकता है, जिसके वजह से भारी नुकसान भी हो सकता है। वहीं पे इंटरेस्टिंग बात अब ये हो जाती है कि क्या Bitcoin और बाकी के cryptocurrencies को ग्लोबली यहाँ पे एक्सेप्ट किया जाएगा कि नहीं। वहीं पे ये भी सवाल पैदा होता है कि क्या बाकी की जो दुनिया है वो cryptocurrencies को as a mode of payment accept करना शुरू करेंगी। इसके अलावा ये भी सवाल उठता है कि क्या cryptocurrency को जो है अपना वजूद मेंटेन करके रखने में प्रॉब्लम होगी आने वाले टाइम में, गिवन the fact कि भाई cryptocurrency का जो नेचर है वो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। वहीं पे एक और इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे ये निकल के आती है कि जहाँ पे एक तरफ दुनिया cryptocurrencies को लेके चर्चा कर रही है, एक्सेप्टेंस की बात कर रही है, वहीं पे इंडिया जो है बहुत जल्द ऐसा एक cryptocurrencies को लेके बिल लागू करने जा रहा है जहां पे cryptocurrencies को बैन करने की बात हो रही है। तो देखने वाली बात यहाँ पे ये हो जाती है कि क्या दुनिया इंडिया को फॉलो करेगी या फिर इंडिया आने वाले टाइम में अपना जो ये स्टैंड है उसको चेंज करेगी cryptocurrencies को लेकर, क्योंकि India being the second largest digital market, ये देखने वाली बात इंटरेस्टिंग हो जाएगी और लोगों की नज़रें भी रहेंगे इंडिया पे कि क्या इंडिया cryptocurrencies को अपनाता है या फिर उनको बैन करता है। बाकी आप लोग ज़रा हमें कमेंट्स में बताइए कि आपके क्या थॉट्स है इस पूरे cryptocurrency को सिनेरियो को लेकर। आपको लगता है कि इंडिया को जो है थोड़ा अपना स्टांस बदलना चाहिए, उनको भी cryptocurrency को as a alternate mode of payment के तौर पे देखना चाहिए, या फिर आपको लगता है कि जो ये सरकार का डिसीजन है जहाँ पे वो लोग cryptocurrencies को बैन करने जा रहे हैं वो सही है? जो भी है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी मुझे उम्मीद है कि Video आपको पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी इस, इस Video को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, उनको भी तो पता चलेगा भाई क्या हो रहा है दुनिया में। बाकी अभी तक अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो ऐसे डेली वीडियोस के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। बेल आइकन को दबाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि आपके पास नोटिफिकेशन मिल जाए। मेरा नाम तौहीदुर रहमान है, मैं आपको मिलूंगा अगले Video में, तब तक आप देखते रहिए next big brand को। Thanks for watching.